हाँ।
मेरा पहला मॉक टेस्ट में जो स्कोर था वो लगभग साठ नंबर के करीब में था।
आपकी गर्लफ्रेंड के बारे में पूछ रहे हैं।
ज़्यादा इंटरेस्टेड था नहीं पढ़ने में।
हम्म।
मैंने कहा सर मुझे यूपीएससी की तैयारी करनी है, मैं Graduation में क्या करूँ।
हम्म। सर आप शादी कब कर रहे हो? हेलो एवरीवन, तो आज हम जिनके साथ हैं उनको कोई Introduction की ज़रूरत नहीं है। हमारे साथ हैं aditya ranjan sir, जो कि आज अपनी जर्नी के बारे में बताने वाले हैं, स्टार्टिंग से लेकर के, बचपन से लेकर के अभी तक जिस मुकाम तक पहुँचे हैं उस सारी जर्नी बताने वाले हैं। मैं इनसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछने वाला हूं और आपके भी बहुत सारे सवाल हैं जो कि मैं सर से पूछने वाला हूं। तो ये पॉडकास्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो हम पूरी जर्नी को उनके बारे में जानते हैं। सबसे सबसे पहले सर आपके बारे में जानते हैं कि आप ये बताइए आप कहाँ से हो और आपकी जर्नी कहाँ से स्टार्ट हुई थी, आपका बचपन कहाँ से स्टार्ट हुआ था?
सभी को तो पहले मेरा नमस्कार भाई, जितने लोग मुझे देख रहे हैं और जितने छोटे हैं उनको मेरा प्यार, जितने बड़े हैं उनको आदर्श है मेरे भाई, प्रणाम मेरा। बाकी आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपने चैनल पे आने का मौका दिया, ठीक है, बहुत अच्छा लगा।
हाँ, thank you sir. हम्म।
बाकी जो सबसे पहला सवाल था वो आपका एक बार फिर से कहेंगे।
मेरा सवाल था सर आपकी बचपन कहाँ से स्टार्ट हुई, क्योंकि आपकी हम जो पूरी जर्नी को कवर करने वाले हैं।
देखिए काफ़ी जगह पर ये इसका मिथ है और अलग-अलग वेबसाइट पर लोगों ने लिख रखा है कि मैं यूपी से हूँ और किसी ने तो हरियाणा भी लिख रखा है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
हालांकि देखिए मैं ये मानता हूँ कि भारत का हर राज्य मेरा अपना है और हर राज्य के बच्चे जो हैं वो मेरे अपने हैं और मैं हर जगह जाना चाहता हूँ, हर जगह से बिलोंग भी करता हूँ।
ओके। हम्म।
लेकिन फिर भी अगर आपके मन में एक है इच्छा कि हाँ एक नेटिव प्लेस क्या है और जन्म कहाँ पर हुआ है, तो वो मेरा जन्म जो है वो बिहार के एक छोटे से डिस्ट्रिक्ट पश्चिम चंपारण बेतिया में हूँ।
हाँ। कहाँ है?
अभी दो दिन पहले मोदी जी भी वहाँ गए थे और वहीं पर उन्होंने अपनी स्पीच भी काफ़ी शानदार दी थी, तो बेतिया से हूँ।
हम्म। अच्छा। ओके सर, तो मतलब स्कूलिंग आपकी वहीं पे हुई है?
हाँ, बेतिया में ही हुई है। मैंने वहाँ से दसवीं पढ़ाई की और दसवीं करने के बाद में जो है दो साल अलेवन ट्वेल्थ जो है वो मैंने रांची से किया है।
हम्म, उसके बाद जो कि मेरा भी होम टाउन है, जहाँ पे मैंने अपना एजुकेशन ट्वेल्थ तक किया है।
हाँ, रांची में ऑक्सफोर्ड पब्लिक स्कूल से।
अच्छा, वो पास में ही है, रेलवे स्टेशन के पास है, स्टेशन के पास है।
हाँ हाँ, रेलवे स्टेशन के पास में ही है।
हाँ, तो मैं जानता हूँ।
वहीं पे एक छोटा सा रूम लेके रहते थे और तीन हज़ार रुपये किराया होता था, तीन दोस्त रहते थे और ख़ुद ही बना के खाना, खुद ही स्कूल जाना।
अच्छा।
और मैंने कोई कोचिंग वोचिंग की तैयारी की नहीं, आईआईटी वाईआईटी कुछ नहीं किया हमने।
ओके।
हमने सिंपल वहाँ से अपने ट्वेल्थ की पढ़ाई की और बस स्कूल गए अपना, आए, फटाफट खाना बनाया और पढ़ाई किया।
एक क्वेश्चन सर कि आप अपने स्कूल और जो ट्वेल्थ के टाइम पे आप कैसे स्टूडेंट थे? एवरेज स्टूडेंट एक होता है, एक होता है टॉपर होता है अपने क्लास में, एक होता है कि नहीं चलो ठीक है।
यार मैं बचपन में पढ़ने में अच्छा था, ठीक है।
अच्छा।
मैं आज आपके चैनल पे है ना जो बातें बताऊंगा, मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट सच्ची बातें बताऊंगा मैं आपको, सच्ची ही बोलता हूँ हर जगह पे, लेकिन कभी दिल की बातें और पूरी अपनी जीवनी कहीं पर रखी नहीं मैंने।
ठीक है। ओके सर। हाँ।
तो चूँकि आपने कहा और बातें बताई तो मैं बताता हूँ। मैंने चौथी क्लास तक मतलब पढ़ाई मैंने अच्छी की और पाँचवीं तक भी मेरी अच्छी रही, लेकिन छठी के बाद से मेरा थोड़ा तबीयत ख़राब हो गया और क्लास सिक्स से लेकर टेंथ तक मेरा जो पढ़ाई है वो बहुत शानदार नहीं हो पाया।
ओके।
बहुत अच्छे मेरे मार्क्स नहीं आते थे, एवरेज होता था sixty percent, seventy percent, eighty percent, ज़्यादा से ज़्यादा गया तो तो बहुत ज़्यादा स्कूल की तरफ से भी अट्रैक्शन नहीं मिला।
ओके।
अक्सर स्कूल के प्रिंसिपल या टीचर्स उन बच्चों को फेवर ज़्यादा करते हैं जो पढ़ने में अच्छे होते हैं। लेकिन एलेवन ट्वेल्थ में थोड़ा पहली बार हुआ कि एलेवेंथ में एक टीचर है, मुझे अभी भी याद है, शुक्ला सर थे।
ओके।
तो एक क्वेश्चन उन्होंने पूछा था और उसका आंसर मैंने दे दिया था। तब उन्होंने कहा था कि जब तक मैं इस स्कूल में हूँ ना तो तुम्हें टॉप करा के जाऊँगा।
अच्छा।
तो उनकी उस बात ने मेरे अंदर में काफ़ी ज़्यादा विश्वास पैदा की थी।
मतलब एक लाइन भी उनकी आपको मोटिवेट कर गई थी।
हाँ, मोटिवेट की थी।
ठीक है।
और मैथ्स के टीचर थे राजकिशोर सर, जो टीचर थे, पढ़ाते थे।
ओके।
तो उनका ये रहता था कि जो भी इस क्वेश्चन को बना लेगा ना तो उसको मैं चॉकलेट दूंगा, जो सबसे पहले बना के लेके आएगा।
ओके। ओके।
और मुझे उस चॉकलेट के लिए मतलब ज़्यादा इच्छा नहीं होती थी, लेकिन हाँ कि क्लास में सबसे पहले मैं बनाऊँ।
मिलेगा मुझे। ओके।
तो इस बात पर मैंने मैथ्स में इंटरेस्ट दिखाना शुरू कर दिया। हिंदी की भी क्लास होती थी ना तो मैं मैथ्स के क्वेश्चन बनाऊँगा वहाँ पे।
ओके।
तो वो एक इंटरेस्ट वहाँ से मैथ्स में लेके आया, वहाँ से आ गया।
यानी कि मैथ का इंटरेस्ट आपको जो ट्वेल्थ के हिसाब से, इलेवन ट्वेल्थ के हिसाब से।
और उस टीचर को मतलब उन टीचर को मेरा नमन है। और आज सेम चीज़ मैं अपने ऑफलाइन क्लास में करता हूँ।
हम्म।
कभी अगर कोई क्वेश्चन बढ़िया है मैंने तुरंत दे दिया, अगले दो मिनट के अंदर में जितने बच्चे बना के लेके आएंगे सबको चॉकलेट।
उनको ट्रॉफी मिलेगी। अच्छा।
तो पाँच हैं, दस हैं, बीस हैं, कई बार बीस बीस बच्चे भी आ जाते हैं, लड़के लड़कियाँ सबको चॉकलेट मिलता है और बड़ी वाली
जो आपने जो आपने अपने टीचर से सीखा आप वो भी अप्लाई कर रहे हो, और आपके टीचर कितना प्राउड अभी फील करते होंगे कि आप अभी कहाँ पे हो, इतने सारे बच्चों को पढ़ा रहे हो।
अप्लाई कर रहे हैं। और मैं सेम चीज़ है ना, मतलब मैं बच्चों में भी डालना चाहता हूँ कि जब वो भी आगे जाएं और अगर ऐसा कोई वो प्रोफेशन चूज़ करें तो वो इस रीति रिवाज मतलब इसको आगे बढ़ाते रहें।
हम्म।
एक अच्छी चीज़ है यहाँ पे।
आगे बढ़ाएं। बहुत अच्छी। सर फिर ट्वेल्थ के बाद आपकी जर्नी कहाँ पे गई? रांची तो आप चले गए, फिर रांची के बाद?
ट्वेल्थ के बाद यार ये है ना, बड़ा सस्पिशन सा रहा ज़िंदगी में कि करे तो करे क्या, मतलब आईआईटी किया नहीं था तो बीटेक में इंटरेस्ट था नहीं।
<laughs> हाँ ये। हम्म।
तो हम लोग घूमे काफ़ी, हमने मतलब सोचा, पूछे पापा, क्योंकि हमें हमारे यहाँ कोई ऐसा नहीं था कि जो हमें गाइड कर पाए। ठीक है, मिडिल क्लास से आते हैं, पापा किसान हैं और बहुत ज़्यादा पापा के दोस्त उस समय नहीं थे, जो थे भी तो उनके बच्चे इतने ज़्यादा आगे बढ़े लिखे नहीं थे।
हाँ।
तो मन में काफ़ी कैओस आ रहा था कि हम इंजीनियरिंग करें कि मेडिकल करें कि क्या करें। तो हमने कहा देखो बात ऐसी है, हमारे यहाँ के लोग एसएससी जानते हैं और <clears throat> उसमें खर्चा नहीं लगता है।
ओके।
हम ये पूछे खर्चा नहीं लगता हो ऐसी कोई चीज़ बताओ। तो ये पता चला कि दिल्ली यूनिवर्सिटी पढ़ाई के मामले में अच्छी है और खर्च नहीं लगता, पूरे साल का दस से पंद्रह हज़ार रुपये बस फीस लगता है।
अच्छी है। हम्म।
मैंने कहा इससे बढ़िया बात क्या होगी, इंजीनियरिंग में अगर आप करो तो एक सेमेस्टर के एक एक लाख लग जाते हैं और दस पंद्रह हज़ार में पूरे साल में आप पढ़ ले रहे हैं।
हाँ।
क्योंकि मेरे बाद मेरे भाई बहन भी थे तो उन्हें पढ़ाई करनी थी। तो हाँ, फाइनेंशियल कंडीशन देखकर और एजुकेशन क्वालिटी को भी देखना था कि वो हैम्पर ना हो।
तो आपको अपना फाइनेंशियल कंडीशन को भी देखना है और अपनी आगे की तैयारी भी देखनी है। देखनी है, हाँ।
ठीक है, तो वहाँ से मैंने Graduation किया वहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी से, और थर्ड ईयर के बाद से फिर मैंने एसएससी की तैयारी शुरू कर दी थी।
थर्ड ईयर मतलब वो कब?
हाँ, थोड़ी सी Graduation में मेरे से गलती ये हो गई कि स्ट्रीम सही डिसाइड नहीं कर पाया मैं।
अच्छा।
दिल्ली यूनिवर्सिटी के साथ में ऐसा होता है कॉलेज मिलता है तो कोर्स नहीं, कोर्स मिलता है तो कॉलेज नहीं। तो कई बार क्या होता है ना, जैसे आज कोई बच्चा मेरे से आता है, मिलता है, सर मुझे यूपीएससी की तैयारी करनी है, मैं Graduation में क्या करूँ?
हम्म।
मैं सिंपल उसको बोलता हूँ दुनिया की मत सुन, आर्ट्स ले।
ठीक है, या तो तुम फिजिक्स पॉलिटी ऑनर्स कर लो, तुम यहाँ पर जो है वो हिस्ट्री ऑनर्स कर लो, कारण तुम्हारा एक सब्जेक्ट प्रिपेयर हो जाएगा, क्या पता वो आगे चल के तुम्हारे ऑप्शनल में हेल्प करे।
अच्छा। ओके।
अब तुम्हें करनी यूपीएससी की है या तुम्हें करनी एसएससी की तैयारी है और तुम केमिस्ट्री ऑनर्स लेके बैठे हो, जहाँ पर तुम कॉलेज से पाँच बजे फ्री हो गए तो तुम्हें टाइम मिलेगा ही नहीं तैयारी करने को।
हम्म।
इनफैक्ट तुम ऐसा कोर्स लो ना कि जहाँ पर कॉलेज से बारह एक बजे का तुम्हारा ओवर हो जाए और आकर अपनी घर पे तैयारी कर पा रहे हो। मेरे साथ ट्रेजेडी यही हो गई, केमिस्ट्री ऑनर्स हमने ले लिया, पाँच बजे तक छः छः बजे तक कॉलेज में बैठे पड़े हैं, प्रैक्टिकल कर रहे हैं, टीचर छोड़ नहीं रहा है।
ओके।
तब उसमें आकर घर पे जो शाम के दो तीन घंटे, अब छः बजे से निकलते थे, नौ बजे ट्यूशन पढ़ा के रात में घर पे जाते थे।
समझ गया, समझ गया आपकी बातें।
अब नौ बजे से ग्यारह बजे तुम रिवाइज करोगे या तुम एसएससी पढ़ोगे, पॉसिबल ही नहीं था। वो मेरी गलती थी। तो वो अगर नहीं रहता तो शायद जो सफलता आज मिली है ये दो साल पहले देखते।
पहले मिल जाती। तो आपका, आपके हिसाब से अगर कोई दिल्ली यूनिवर्सिटी में करता है तो कौन सा स्ट्रीम चुनना चाहिए उनको?
मेरे हिसाब से दिल्ली यूनिवर्सिटी में करता है तो नहीं, आप आगे क्या करना चाहते हो वो डिपेंड करता है।
हम्म। अच्छा।
अगर आप आगे यूपीएससी करना चाहते हैं या अगर आप एसएससी करना चाहते हैं तो बच्चों की सबसे बड़ी दुखती नब्ज जो होती है वो जीके जीएस होती है। तो कोशिश करो कि उसी में ऑनर्स करने की, क्योंकि अगर तुम हिस्ट्री ऑनर्स करोगे ना तो तुमको फर्स्ट सेमेस्टर में पॉलिटी पढ़ना होगा, सेकंड में तुमको हिस्ट्री पढ़ना होगा, थर्ड में ज्योग्राफी पढ़ना होगा, सबका वो एक एक पढ़ाते हैं।
हाँ होती है। ठीक है।
इतना शानदार पाठ्यक्रम है दिल्ली यूनिवर्सिटी का, मतलब आप यकीन नहीं करेंगे।
ओके।
अदर बच्चों के लिए भी फ़ायदा, अब जो बीटेक करके है उसका रीजनिंग और इंग्लिश जो है वो स्ट्रांग होगा, मैथ्स स्ट्रांग होगा, तो उसको वैसे एज मिल जाता है। लेकिन ऐसा गलती मत करो, बीए प्रोग्राम ले लिए बताओ, मैथ्स ऑनर्स ले लिए हैं, कोई मतलब ही नहीं है यूपीएससी में उसका, क्योंकि एक्स्ट्रा एफर्ट लगना पड़ जाता है ना, तो वो दिक्कत नहीं होती है।
ठीक है, समझ गया सर। तो अब आपने फिर एसएससी के बारे में कब से सोचा था? उसी टाइम ट्वेल्थ के बाद से सोच लिया था या फिर आपको कॉलेज का एक हम्म।
असल में मेरे गांव के काफ़ी लोग तैयारी कर रहे थे उस समय, तो मेरे खुद के अंकल भी थे और साथ में ही हम लोग तीन चार लोग रहते थे। और उसके बाद में जब अंकल को मैं देखता था ना, ऑफलाइन कोचिंग था उस समय, संडे टू संडे वो टेस्ट दे के आते थे, तो उनका टेस्ट मैं लगाता था।
हाँ।
मुझे लगता था यार बड़ा हलवा पेपर है यार, ये बड़े आसानी से हो जाएगा।
ओके ओके।
मैं उस समय की रीजनिंग क्या थी, कुछ भी नहीं, उस समय का मैथ्स क्या था, कुछ भी नहीं। तो मुझे अपने बेसिक्स नॉलेज पे लगा हो जाएगा, हाँ इंग्लिश थोड़ा लगा पढ़ के देना पड़ेगा, और जीके जीएस अगर ढंग से पढ़ लिया, साइंस के क्वेश्चन सारे कर देता था, जीके जीएस में थोड़ी दिक्कत आ रही थी। तो हमने कहा इसकी तैयारी की जाए ना तो हो सकता है। तो जिस कोचिंग का पैम्पलेट था उसमें सारी सरकारी नौकरियां लिख रखी थी।
हम्म।
तो हमें क्या होता है पता नहीं होता, ट्रैफिक पुलिस कैसे भर्ती मिलेगा इसका, दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर इसके लिए कौन सी बहाली, अब लोगों को अभी भी नहीं पता, रॉ की कोई वैकेंसी नहीं आती है।
अच्छा।
लेकिन मूवी हम देखते हैं, ये रॉ में गया है तो कैसे, कमांडो बना है तो कैसे, बट रॉ की कभी आपने भर्ती सुनी है?
ओके। नहीं।
नहीं सुनी है। तो उसके पैम्पलेट में लिखा हुआ था सारा का सारा कि ये सही सरकारी एग्ज़ाम होते हैं, इनके ये ये पेपर होते हैं। वहाँ से मेरी रुचि और जाग गई, तो मैंने तैयारी करना शुरू किया।
ओके।
फिर तब मैंने कहा
तो सर आपने तैयारी की कैसे, ये तो बता दीजिए कि आपने कोचिंग ज्वाइन किया था या फिर?
तैयारी शुरू शुरू में ऐसा था कि अगर हम बात करें मेरी प्रिपरेशन को लेकर के, तो मतलब मेरा स्टार्टिंग दौर था वहाँ पे। तो सबसे पहले जो है आ, मेरे दोस्त थे, पहले मैं पटना में गया वहाँ पे, पहले मैंने अपने बेतिया शहर में वहाँ पर मैंने कुछ क्लासेस ली, ठीक है।
हम्म।
लो वहाँ के लोकल टीचर्स थे, मज़ा आ रहा था कोचिंग में, ठीक है, पूरा एकदम हमारे यहाँ हो हाँ <laughs> पूरा एकदम आनंद लेते हैं हमारे यहाँ तो एकदम, लेकिन सब कुछ तो हो रहा था, पढ़ाई नहीं हो रही थी बस वहाँ पे, ठीक है।
क्राउड रहता था और टीचर भी पढ़ाने का अंदाज भी उनका। हाँ। ओके।
टीचर्स में क्वालिटी थी, नो डाउट था, लेकिन मैं उतना इंटरेस्टेड था नहीं पढ़ने में।
हम्म।
फिर हम पटना गए, वहाँ पर भी काफ़ी भीड़ देखी हमने, तो वहाँ से जीएस हमने पूरा प्रिपेयर किया, ठीक है। फिर दिल्ली में आए, दिल्ली में आए तो यहाँ पर है ना, अब कोचिंग लेने का मन मेरा नहीं हो पा रहा था यहाँ पे।
क्योंकि आपने ऑलरेडी पढ़ रखा था तो अब बार बार।
हाँ, पटना में कर रखा था। यहाँ पर ये था कि जैसे मानो गुरुकुल, जब हम यहाँ पर आए थे, जो हमारा rankers gurukul है, वहाँ पर राम सर आते थे और नीरज कुकरेजा सर, तो ये दो टीचर्स के माध्यम से मेरे काफ़ी सिलेबस वहाँ पर कंप्लीट हुए थे और इन्होंने काफ़ी अच्छा पढ़ाया, मेरे काफ़ी सारे डाउट्स वहाँ से क्लियर हुए थे।
हम्म। अच्छा।
इसके अलावा लाइब्रेरी में रह रहकर मैंने खुद के काफ़ी सारे कंसेप्ट बनाए। जैसे मेरा हमेशा हर सवाल के ऊपर मेरा राम सर से डिस्कशन होता था कि सर आपने इसको ऐसे बताया, हम इसे ऐसे भी तो कर सकते हैं, जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट के काफ़ी सारे शॉर्ट ट्रिक्स, और मैं पूछता था उनसे।
ओके सर। हम्म। क्योंकि मैं मैथ्स में तो इंटरेस्ट रहा ही है आपका, तो आप दिमाग लगाते रहते होगे कि हाँ क्या करूँ,
हाँ, मेरे मॉक टेस्ट में कोई क्वेश्चन गलत होगा और इतने लंबे चौड़े सॉल्यूशन दे रखे हैं टेस्ट वालों ने, तो उसको छोटा करने की हमेशा कोशिश होती है कि वो स्मार्ट अप्रोच लेकर आए, तो हमेशा वो डिस्कशन राम सर से होता था वहाँ पर मैथ्स में।
तो उसको छोटा करने की कोशिश करते थे। ठीक है। ठीक है। ओके। तो दिल्ली में आपके, अच्छा सर आपका जो सिलेक्शन हुआ है एक्साइज इंस्पेक्टर में आपका हुआ सिलेक्शन, तो वो कौन से अटेम्प्ट में हुआ था?
हम्म हम्म
बहुत सारे लोग बोल सेकंड अटेम्प्ट में हुआ था।
सेकंड पहला अटेम्प्ट था 2018 और वो मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था।
अच्छा।
प्री में अच्छे नंबर थे और मेंस में भी काफ़ी अच्छे नंबर थे, लेकिन डिस्क्रिप्टिव बहुत बेकार चला गया।
हम्म। ओके।
एक्सपेक्टेड था कि 75 प्लस आएगा, 70 प्लस तो आएगा ही आएगा, लेकिन 43 मार्क्स दे दिया।
सर ये बता दीजिए, बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स होते हैं ना जिनका पहला अटेम्प्ट में नहीं होता है, तो वो डीमोटिवेट हो जाते हैं, उनको पहले से लगने लगता है कि शायद नहीं होगा मेरा सिलेक्शन, तो क्या?
हम्म। देखो यार, मैंने भी जो शुरू किया था ना, 60 नंबर से शुरू किया था।
हाँ। हाँ।
मेरा पहला मॉक टेस्ट में जो स्कोर था वो लगभग 60 नंबर के करीब में था, और 60 नंबर से, हाँ हाँ 60 नंबर से ही शुरू किया, लेकिन मुझे इतना पता था शुरुआत है ये अंत नहीं है, ठीक है ना।
हाँ। सेम here, सेम सेम. हम्म।
कई बार क्या होता है कि अब देखो यहीं पर आता है बेसिक एजुकेशन का फ़र्क। एक बच्चा जो सरकारी स्कूल से पढ़ा है, दूसरा बीटेक से पढ़ा, वो बीटेक वाला थोड़ा यहाँ रेस में आगे बढ़ जाता है, क्योंकि उसको first semester, second semester, third semester में यहाँ पर क्या है, एज मिल रहा है, फिजिक्स पढ़ रहा है वो, वो एक तरीके से रीजनिंग पढ़ रहा है, वो थोड़ा सा मैथ्स पढ़ रहा है।
हम्म। फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ रहा है।
तो अगर हम दोनों साथ में तैयारी शुरू करेंगे तो मेरी तैयारी साठ से होगी तो उसकी सीधी अस्सी, नब्बे या सौ से होगी।
सी हो गया। हम्म।
बट वहाँ पर मुझे हिम्मत नहीं हारना है, उसको जीने देना है, तो वो अभिमान में जियो, दिक्कत नहीं है, हम अपना कर लेंगे। वहाँ पर अपनी मेहनत डबल करनी है, लाइब्रेरी में जाना है, वही किताब उसको भी पढ़ना है एसएससी में, वही मुझे भी पढ़ना है। तो जब सेम किताब दोनों को पढ़ना है, मुझे पता है कि इससे बाहर आना नहीं है, तो उसको ख़त्म ही क्यों ना करें।
Yes sir.
हाँ, तो बस मुझे बताओ किताब क्या है, उसके बाद पेपर बताओ कैसे निकालना है, मैं बता दूँगा।
आपका अप्रोच क्या रहता था सर पढ़ाई के टाइम पे? जब पढ़ाई करते थे तो आप कोई और भी चीज़ करते थे जब प्रिपरेशन कर रहे थे, या फिर सिर्फ आपका पूरा फुल टाइम में?
ऐसा नहीं है, देखो आज भी आप हम दोनों साथ खेल के ही आ रहे हैं, अभी क्रिकेट खेल के आ रहे हैं, ठीक है।
हाँ ठीक है। हाँ।
तो अब आज भी पढ़ा रहा हूँ, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं संडे को फिक्स कर रखा है कि क्रिकेट खेलना है।
अच्छा।
तो पढ़ाई के समय भी, भी ये था कि पेपर के छः महीने के पहले तक एक थोड़ा पैरेलल बैलेंस लेके चला, मंडे टू फ्राइडे सैटरडे अपनी पढ़ाई करी।
और ये था कि सैटरडे नाइट में पूरी रात लाइब्रेरी में पढ़ाई करता था, मैं घर नहीं जाता था।
Saturday night.
शनिवार की रात को मतलब फिक्स हो गया था लाइब्रेरी वाले के साथ में, थोड़ी बहुत बात विचार करके सेटिंग हो गई थोड़ा।
हम्म।
मैंने उसको कहा था कि भाई देख तेरे लाइब्रेरी से रिजल्ट ला के दूंगा, गेट मत बंद करना बस, ठीक है।
सेटिंग हो गई भाई, हम रहेंगे यहाँ पे, चल। हाँ। ओके।
तो एक बाबूजी लाइब्रेरी है करके वजीराबाद में है वहाँ पर, और बाकी और भी जहाँ जहाँ पर मैंने लाइब्रेरी ली, तो रात भर मतलब शनिवार के रात भर पढ़ाई होती थी। सुबह जैसे सात आठ नौ बजेगा रूम पे चला जाऊँगा मैं, फिर ग्यारह बारह बजे दो बजे तक सो के उठो, शाम वाम को थोड़ा टहलो, खाओ पियो और वापस नॉर्मल।
ओके।
लेकिन जब पेपर आ गया तो मजाक नहीं, फिर तब सीरियस हो जाना है।
ठीक है सर, मैथ्स तो आपका सही रहा होगा, कौन सा सब्जेक्ट था जो लगता था भाई थोड़ा ध्यान देना इसमें मुझे?
हम्म। यार ध्यान नहीं देना है, मतलब दुखी हो जाता था मैं जीके जीएस से।
हाँ, दुखी हो जाता था जीके जीएस से।
सच बताऊं इंग्लिश मेरे लिए कोई दिक्कत की बात नहीं थी, कर लेंगे तो हो जाएगा, वोकैबलरी अच्छी खासी याद कर ली थी।
हम्म।
लेकिन जीके जीएस में पहली अटेम्प्ट में मेरे साथ दिक्कत भी आई थी, अठारह नंबर थे मेरे पचास नंबर में जीके जीएस में प्री में।
हम्म।
तो बड़ा दुख सा होता था हमेशा कि कैसे करें इसको। साइंस वाली चीज़ें तो याद हो जाती थी, लेकिन हिस्ट्री में मतलब आप मानोगे नहीं, हमको ये तक कंफर्म नहीं था कि अकबर के पिता हुमायूं हैं कि बाबर हैं।
लेकिन वो हिस्ट्री वाली चीज़ें हो गई, अब ज्योग्राफी हो गई। <laughs> मुझे
फिर तरीके से मैंने ट्रिक बनाकर याद करना शुरू किया बादशाह करके, क्योंकि बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब,
हाँ, अच्छा, हुमायूं। आपको साम दाम दंड भेद सब लगाना पड़ता है जीके में, तब आपका इम्प्रूव होता है।
तब इम्प्रूव होता है। तो वो ऑर्डर भी नहीं आ पा रहा था, तो बादशाह याद कर लिया, ट्रिक पता चल गई।
हाँ। ठीक, पता चल गई।
इस तरीके से कर करके फिर थोड़ी थोड़ी मेहनत शुरू की।
क्वेश्चन प्रैक्टिस करके, एमसीक्यू कर करके, धीरे धीरे करके इम्प्रूवमेंट हुआ।
हाँ, थोड़ी थोड़ी की,
मतलब आपने उसमें टाइम दिया तो वो इम्प्रूव हुआ चीज़ें।
इम्प्रूव हुआ एग्जैक्टली।
ठीक है सर, अब हम करते हैं कि आपका सिलेक्शन एक्साइज इंस्पेक्टर जैसे अच्छे पोस्ट पे हो गया था, थ्री स्टार वर्दी, जो कि आपका सपना भी था शायद।
हम्म।
ठीक है, फिर आपने टीचिंग फील्ड कब से डिसाइड किया कि मुझे इसमें जाना है, मुझमें इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट है मुझे?
देखो मेरे ज़िंदगी के अभी दो पहलू हैं।
हाँ, कर लिया, हाँ।
आपने अभी एक पहलू डिस्कस किया है जो कि मेरा तैयारी का दौर था, और ये शायद बहुत कम जगह पर जो है मैंने बातें बताई हैं।
ठीक है।
अब जो दूसरा दौर आता है वो यहाँ पर आता है एज ए एजुकेटर। मतलब पहले मैं हमेशा खुद भी बोलता हूँ कि पहले मैं एक एस्पिरेंट रहा हूँ और फिर उसके बाद मैं तब जाकर एजुकेटर बना हूँ।
हम्म।
तो आज के समय क्या एसएससी की ज्वाइनिंग बड़ी फास्ट है। आप अगर देखोगे ना तो पेपर हो रहा है, रिजल्ट आ रहा है, दो तीन महीने में ज्वाइनिंग दे दे रहे हैं।
बहुत फास्ट है। अरे हो रहा है।
आ, हमारे टाइम पर मैं ये नहीं बोलूँगा हमारा टाइम आज से दस साल पहले, मतलब आज से दो साल पहले की अगर हम कहानी बताएं तो दो साल पहले में क्या था कि मैं नहीं, कोई भी पर्सन, इनफैक्ट आप हो गए, कोई भी हो गया, रिजल्ट आ रहा है तो एक साल का गैप मिल जा रहा है कि एक साल के बाद वो ज्वाइनिंग देंगे।
चार चार साल तीन साल पहले, हाँ। हम्म।
अब एक साल में कुछ लोग होते हैं, अब नौकरी निकल गया है, आराम से जा रहे, घर पे खाएंगे पिएंगे मोटाएंगे, बढ़िया से घूमेंगे, थोड़ा टूर मारेंगे, नौकरी लगने के बाद तो काम करना ही है। मेरा सिनेरियो थोड़ा उल्टा था, मुझे लगा ना यार ये एक साल मैं करूँगा क्या। कारण यहाँ पर यह है कि पढ़ा पढ़ा के ट्यूशन जो पैसे आ रहे थे तो उससे रह रहा था, रूम रेंट दे रहा था, सब कुछ दे रहा था।
हम्म।
अब यहाँ पर यह है कि क्या मैं ट्यूशन पढ़ाऊँ सिर्फ दिल्ली में रह के, या मैं अपनी यूपीएससी की तैयारी करूँ, या मैं क्या करूँ। तो मैंने कहा बच्चों को पढ़ाना बंद करते हैं। हालांकि मैंने एक साल पहले से एसएससी पढ़ाना शुरू कर दिया था, लेकिन वो ज़्यादा लोगों को नहीं पता है। जब मैं तैयारी कर रहा था, मैं एसएससी तभी से पढ़ा रहा था।
अच्छा, तभी से आप तो अच्छा पढ़ा रहे थे।
ये मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ।
ओके।
मेरा सबसे पहला बैच जो था वो गुरुकुल में ही था, गर्ल्स गुरुकुल में, और लगभग पंद्रह या बीस लड़कियाँ थी जिनको मैं पढ़ा रहा था।
ओके।
और उस समय मैंने पहला अटैम्प्ट नहीं दिया था, मेरा सिलेबस कंप्लीट हो गया था, कमांड पूरा था, पहला अटैम्प्ट मैंने अभी नहीं दिया था, लेकिन मैं तब से पढ़ा रहा हूँ एसएससी को।
ओके। आपके पीछे वाली मेहनत अभी दिख रही है सर, ठीक है।
हाँ, 2018 पढ़ाया, 19 पढ़ाया, 20 पढ़ाया, लेकिन वो ऑनलाइन नहीं पढ़ाया, तो वो किसी को दिखा नहीं।
हम्म। हम्म।
सबको लगा ये 2021 में ऑनलाइन आए हैं, अचानक से आए और अचानक से हो गए।
ये तो नए अचानक से आया और अचानक से वायरल हो गया।
तो असल में एक टीचर को जो पहले दो साल में मेहनत करनी होती है वो मैंने पहले ही कर लिया था।
वो बैकग्राउंड ही होता है, कर लिया था, ठीक है।
सारे कंसेप्ट्स बनाने, ट्रिक बनाने, एवरेज में डेविएशन लगाना, तो वो सारा का सारा कर लिया था।
कैसे पढ़ाना है, कैसे लोगों के डाउट्स आते हैं।
तो मेरे लिए यहाँ पर अब बड़ा आसान सा रास्ता था। तो मुझे ऐसा लग रहा था ये मेरा अपना डोमेन है, इसमें जितना चाहें खेल सकते हैं, सब्जेक्ट के साथ, कंटेंट के साथ, क्वेश्चंस के साथ, कंसेप्ट्स के साथ, ठीक है।
हम्म।
दूसरा मुझे ये भी लगा कि यार अब ये वक्त है बड़े बच्चों को गाइड करने का, उनको उनके सपने तक पूरा करने का, क्योंकि एक चीज़ मैंने अपने टीचिंग के दौरान सीखी थी, अगर आप सेलेक्टेड नहीं हो तो आपकी कोई बात नहीं मानता।
Yes sir.
आप कितनी भी गाइडेंस दे दो, आप कितना भी मोटिवेशन दे दो, फ़र्क है भाई, दो लोग यहाँ पर हैं, मैं आपसे बेहतर बोल दूंगा, लेकिन अगर सिलेक्शन का ठप्पा नहीं है लोग कम सुनेंगे।
हम्म।
तो ये चीज़ मैंने गुरुकुल में महसूस कर लिया था।
ये बात सही है, फैक्ट है।
मैं पढ़ा तो रहा था लेकिन मैं सेलेक्टेड नहीं था, तो बच्चे थोड़े कम इंटरेस्टेड होते थे वहाँ पे, अरे ठीक है मास्टर ही तो है, पढ़ा रहे हैं बढ़िया।
हम्म। ठीक है, हाँ।
मैं बेस्ट से बेस्ट कंसेप्ट उनको देने की कोशिश कर रहा था, बट वहाँ पर अपने ही बच्चों के अंदर में वो एक हंड्रेड परसेंट सेटिस्फैक्शन नहीं आ रहा था।
थोड़ा सा, हाँ, मतलब कि इनका तो सिलेक्शन नहीं हुआ है तो कैसे अब अब
उनको लग रहा था ठीक है चलो कोई बात नहीं, नहीं हुआ है। अब उन्हें कैसे समझाएं एक साल बाद रिजल्ट आएगा, मार्क्स इतने बन रहे हैं, आप कितना किसको समझा लोगे, ये देखो रैंक आईक्यू पे स्कोर इतना है, यहाँ पर इतना जा रहा है, तो वो बड़ा प्रॉब्लमेटिक हो गया।
हम्म।
हमने कहा चलो कोई बात नहीं, तो हाँ सिलेक्शन देंगे।
हम भी सिलेक्शन लेकर देंगे।
तो हमने एक बार में पांच सरकारी नौकरी निकाली और सबके result back to back month to month आते गए वहाँ पे।
okay.
तो उसी दौरान में जो ये एक साल का गैप मिलाना, तो इसमें मैंने ऑनलाइन में पढ़ाना शुरू किया नौ जनवरी 2021 को। और जब मैंने पढ़ाना शुरू किया तो धीरे धीरे मैं वहाँ से बच्चों के नर्व्स को समझता गया। मेरी पहली क्लास थी और मुझे तो यूट्यूब का कुछ भी नॉलेज नहीं था।
हम्म।
यकीन मानो इवेंट कब लगाते हैं, मैं पता है कैसे करता था, तुरंत इवेंट लगाई, पढ़ाने चला गया, किसी को पता भी नहीं चल रहा है।
ओके।
चैनल भी हमारा ऐसा था कि वो लगभग ऐसे मान के चलो डेड टाइप, मतलब नया शुरुआत किया है, ठीक है। तो एकदम नए तरीके से शुरू किया, नए सिरे से शुरू। मेरी पहली क्लास में दो लाइव वॉचिंग थे, एक मेरा खुद का मोबाइल था, दूसरा कौन पता नहीं था, ठीक है, मुझे कुछ भी नहीं पता, हो सकता है हमारे अपनी टीम का कोई हो।
यस सर, समझ सकते हैं। बेबी स्टेप्स जो आपने लिया, पहला स्टेप लिया दो।
हाँ, तो दो ही वॉचिंग थे हमारे। और उस समय ब्लैक बोर्ड से हमने शुरू किया, मार्कर वार्कर लेके, ठीक है। फिर मैंने धीरे धीरे बच्चों के कमेंट पे ज़्यादा ध्यान दिया मैंने कि असल में लिखते क्या हैं।
जैसे भी मेरी आपसे मुलाकात के पहले ही मैंने कहा कि डिमांड एंड सप्लाई मीट होनी चाहिए।
हाँ, सप्लाई वाली।
अब पता चले आज के समय पता है क्या है, कोई नया नया सेलेक्ट होता है या एक तरीके से कोई भी टीचिंग में जा रहा है ना, तो वो ये दिखाना चाहता है सारे ख़त्म है, मैं बेस्ट हूँ, मेरे पास में ये कंसेप्ट है, मैं इस हाई लेवल के गणित को पढ़ा सकता हूँ। वो चाहिए ही नहीं।
ओके।
सबसे बड़ी बात यहाँ पर क्या चाहिए बच्चे को, बच्चे यहाँ पर ये मेरा छोटा भाई है, वो एसएससी की तैयारी करना चाहता है, तो उसको शुरू कहाँ से करे वो?
डिमांड है आपकी क्या है अभी टाइम में? हम्म।
परसेंटेज में लोगों को चालीस परसेंट दो बटे पाँच होता है ये तक नहीं पता है।
हम्म।
मुझे नहीं पता था कि सोलह सही दो बटे तीन परसेंट को एक बटे छः लिखते हैं। तो वहाँ से शुरू करके मेंस लेवल तक पहुँचाना, प्रॉब्लम क्या आ रही है, सीधा हाई लेवल कराएंगे, अब बच्चा कनेक्ट कैसे करेगा?
समझ रहा हूँ सर,
तो उस चीज़ को मैंने समझा वहाँ पर कि डिमांड क्या है, किस तरीके से।
क्या ज़रूरत है ये।
तो मैंने सबसे पहली वीडियो रिकॉर्ड की परसेंटेज की, और वो सबसे पहली वीडियो ही मेरे अब तक के सबसे हाईएस्ट व्यूज़ हैं।
और मैंने देखा सर शायद तीन मिलियन के आसपास व्यूज़ हैं उस पर अप्रॉक्स।
हाँ, उस पर अब I think से ज़्यादा ही होंगे, I think चार पाँच अब चले गए होंगे, मतलब बहुत ज़्यादा बच्चों के अंदर में उसका प्यार था।
हाँ हाँ,
वो मेरी सबसे पहली वीडियो थी।
समझ गया सर। मैंने अभी देखा कि आपने दो व्यूज़ से स्टार्ट किया था और अभी आपकी मैक्सिमम व्यू कितनी गई है लाइव में अगर आप देखो तो?
अभी लास्ट टाइम जो हमने लिया था तो हमारे चैनल का हाईएस्ट था उन्नीस हज़ार।
उन्नीस हज़ार सर, समझ गया।
हाँ, असल में देखो एसएससी फील्ड भी ऐसी है कि इसमें इतनी भीड़ आ नहीं सकती है।
हाँ, नहीं आ सकती। हाँ,
असल में क्या होता है, बाकी एग्जाम्स आप यूपी उठा लीजिए, यूपी कांस्टेबल उठा लीजिए, एसएससी जीडी उठा लीजिए, तो ये जो बच्चे होते हैं ना, ये यूट्यूब पर ज़्यादा पढ़ना पसंद करते हैं।
यूपी वाले उस, हाँ उसमें तो लाख। हम्म।
तो इस केस में अगर आप पढ़ा रहे हैं तो पचास हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख लाइव वॉचिंग चले जाएंगे। एसएससी में कोई ऐसा टीचर नहीं है।
सीजीएल में वो भी खास करके।
हाँ, सीजीएल में मैं बता रहा हूँ स्पेशली आपको, कोई एक टीचर भी आपको नहीं मिलेगा जिसके व्यूज़ दस हज़ार, पंद्रह हज़ार से ऊपर जाते होंगे।
हम्म। जो उन्नीस हज़ार पर जाए। हाँ, नहीं मैंने देखा सर, उन्नीस हज़ार काफ़ी है।
लाइव वॉचिंग नहीं जाते हैं इतना, मेरी क्या किसी के भी नहीं जाएंगे, समझ रहे हैं। कोई अनाउंसमेंट में हो सकता है, टीचिंग में लाइव क्लास में कभी किसी के नहीं गए।
और वहाँ आपने जो बोला कि ब्लैक बोर्ड और मार्कर से स्टार्ट किया था, और मैंने आज अपना आपका जो स्टूडियो देखा पूरा, तो <laughs> बहुत ज़्यादा ह्यूज डिफरेंस है।
हम्म।
एक <laughs>
ये तो पूरा मतलब वही भगवान के दया से हमारी पूरी बिल्डिंग है अभी, और सही चल रहा है अभी, आगे भी और भी एक्सपैंड करेंगे, अभी पैन इंडिया एक्सपेंशन है।
मेरा एक क्वेश्चन रहेगा, उसके बाद बच्चों का बहुत सारे क्वेश्चन है। मेरा एक क्वेश्चन है, मैं पूछना चाहता हूँ कि आप अपने लाइफ को पाँच साल बाद क्या देखते हो?
हाँ
ठीक है, वो मेरा बहुत पूछने का था कि पाँच साल बाद आप कहाँ देखते हो अपने आप को। उसके बाद हम कुछ बच्चों का क्वेश्चन लेंगे, ठीक है। आप ये बताओ अपने आप।
देखो, मैं कभी भी अपने आप के सक्सेस को पैसे के हिसाब से नहीं तोलता हूँ।
हम्म।
मुझे ऐसा लगता है ना कि आज भी जहाँ पर मैं हूँ, मुझे रात में जब मैं सोने जाता हूँ तो सुकून रहता है कि मेरे पास मेरे कुछ भाई लोग हैं जो मुझे कभी भी ज़रूरत पड़े, किसी भी स्थिति में ज़रूरत पड़े, मेरे साथ खड़े हैं।
हम्म।
मैंने जो दिल्ली में आके कमाया वो यही कमाया है, ठीक है।
ओके सर।
आज मेरे साथ शायद सौ लोग हैं, डेढ़ सौ। मैं कभी स्टाफ नहीं बोलता कि मेरे अंदर इतने स्टाफ हैं, मैं इतनी की सैलरी पे करता हूँ, इतनी मेरी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, ये मैं बिल्कुल नहीं मानता हूँ।
आप भाई आपके
मेरे साथ मेरे इतने लोग हैं जो मेरे साथ मेरे सफ़र में खड़े हैं, जो बच्चों के लिए खड़े हैं, जो अच्छा कंटेंट देते हैं, जो अच्छा बनाते हैं, और भगवान करे कि इनका घर चलता रहे और आगे हम और परिवारों को अपने साथ जोड़ पाएँ।
हम्म।
और लोगों के साथ जो है आगे बढ़ पाएँ, तो वो हम चाहेंगे।
अभी आपकी फैमिली सर जो है, टीम की फैमिली कितनी फैमिली मेंबर्स हैं?
हम्म।
आपने स्टार्ट किया था खुद से अकेले किया था, अभी मैं बोल रहा हूँ।
ये तो हमने शुरू किया था, मैं और विक्रमजीत सर दो लोग थे, अभी 200 प्लस है।
अच्छा, 200 प्लस लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं।
हाँ, हमारी ऑफलाइन ऑनलाइन गुरुकुल तीनों जगह की अगर आप जोड़ दोगे, ओवरऑल हमारे पास में 200 प्लस मेंबर्स हैं जो हमारे टीम में काम करते हैं।
अच्छा, ओके सर, अब मैं कुछ बच्चों का क्वेश्चन लेता हूँ। मैंने डाला था एक छोटा शॉर्ट्स, ठीक है, आप रेडी हो?
हम्म।
रैपिड फायर होगा ये।
डन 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 डन, कोई दिक्कत नहीं है।
<laughs>
मेरे किसी आंसर में अभी तक आपने पॉज भी नहीं सुना होगा।
हाँ, नहीं देखा मैंने। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन तो सर यही है कि सर आप शादी कब कर रहे हो? <laughs>
देखो शादी आज कितना 24 चल रहा है ना, तो अभी मैं आपको बता रहा हूँ 25 में, और चूंकि ब्रैकेट में एक शब्द है टेंटेटिव, जैसे एसएससी लगाती है, हाँ, फिर 25 में पूछोगे फिर शायद 26 होगा।
हाँ। हम्म। अच्छा, टेंटेटिव डेट।
कारण यार मतलब अभी नहीं करना, अभी मुझे ऐसा लग रहा है काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो करनी बाकी हैं, और उसके लिए जो है मतलब मुझे लग रहा है कि अपनी ज़रूरतें पूरी करने से ज़्यादा बेहतर है पहले जो बच्चों की हैं डिमांड्स हैं और भी चीज़ें उनको थोड़ा पूरा करें, थोड़ा ध्यान दें, क्योंकि एक फैक्ट है, आ, मतलब लोग कहते हैं कोई जुड़ जाता है जीवन में तो सफ़र आसान हो जाता है, मैं कहता हूँ डेफिनेटली होता है, लेकिन वो आपका खुद का सफ़र आसान होता है। करियर की चीज़ें जो होती हैं ना वो थोड़ी सी शुरू में डिस्टर्बेंस होती है।
हम्म।
मुझे ऐसा लगता है कि शादी होने के बाद मेरा थोड़ा ध्यान बढ़ जाएगा परिवार पे भी, इसलिए
ठीक है, बहुत सारे बच्चे आपको लिख रहे हैं sir love you Aditya Ranjan sir, love you जिंदाबाद, aditya ranjan sir जिंदाबाद, ये सब सारे बहुत सारे आ रहे हैं। उसके साथ एक बीच में आया सर, कंसिस्टेंसी पे थोड़ा सा बताइए सर कि आप कंसिस्टेंट रहने के लिए क्या एक पीछे का मोटिवेशन क्या था?
मुझे ऐसा लगता है ना यार, देखो मेरे पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है।
ओके।
मेरे पीछे जो सफ़र में रहा ना, मतलब ऐसा है कि सब कुछ तो ख़त्म ही है, मतलब क्या ही खोएगा कोई इंसान जेब में जब तुम्हारे कुछ है ही नहीं।
हम्म।
खोने का डर किसको रहता है? आईफोन है जेब में, रास्ते में चल रहे हैं हाथ पकड़ के इसे जा रहे हैं, अरे कहीं गुम ना हो जाए, कोई पॉकेट ना मार ले, जिसके की कीपैड फ़ोन रखा हुआ है चोरी कर लो, क्या फ़र्क पड़ता है।
अच्छा।
तो जहाँ पर सफ़र में आपने कुछ अचीवमेंट की ही नहीं ज़िंदगी में, कोई बड़ा काम किया ही नहीं आपने, तो वहाँ पर आपके मन में हमेशा क्या रहेगा? भूख रहेगी कामयाबी की, और कैसे करे, और आगे कैसे बढ़े, एक गवर्नमेंट जॉब निकला दूसरा कैसे करे, तीसरा कैसे करे, क्योंकि बैक स्टेज आपके पूरे पेरेंट्स हैं, आपका पूरा कुनबा है और वो पूरा का पूरा नज़र टिकाए बैठा है।
हम्म।
कहने को तो ये होता है कि गांव के लोगों की जो है बाद में आप बन जाओ तो आपके नाम से बोलते हैं अरे वो मेरा भतीजा है, वो मेरा भांजा है, ठीक है, अरे तुमको पता नहीं वो कस्टम में लगा है, अभी फ़ोन घुमा देंगे तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा।
हाँ।
लेकिन ये वही लोग होते हैं जो बाद में पीठ पीछे अरे मेरे पापा को ऐसे बोलते थे, 4 साल से जब इनका बेटा था तो शहर में लेके पढ़ा रहे हैं, देख लेते हैं क्या होता है, ठीक है ना।
अच्छा।
तो ये वही लोग होते हैं। तो ये कई सारे लोगों को जवाब देना होता है। अब आप मुंह से जवाब देने से बेहतर अपनी कामयाबी से दो। तो मुझे यही लगा कि जब तक मैं अपनी मंजिल नहीं प्राप्त कर लूँगा मैं रुकने वाला नहीं हूँ। और वो टाइम टू टाइम मंजिल भी बदलता चला गया, एक चीज़ अचीव की तो दूसरा, तीसरा।
एक क्वेश्चन है सर, पूछ रहा है कि अगर आप पे मूवी बने, बायोपिक आपका बने, तो कौन सा एक्टर को आप लेना चाहोगे?
हाँ देखो अभी इसके बारे में सोचा नहीं है, और मैं मुझे लग रहा है कि शायद अभी मैं इसके लिए रेडी भी नहीं हूँ, क्योंकि अभी पूरी सफ़र बाकी है, अभी तो एक पड़ाव जी रहा है अभी इंसान।
<laughs> ओके। अच्छा, ठीक है सर। और बाकी कुछ कुछ लोग आपकी गर्लफ्रेंड के बारे में पूछ रहे हैं कि आपकी कितनी गर्लफ्रेंड है, क्या है। I think ये
कितनी का मतलब क्या होता है यार, किसी की होती है तो एक ही होती है, हालांकि अभी है नहीं। देखो अभी तो अभी काम ही मेरी गर्लफ्रेंड है, ठीक है।
अच्छा आपने बता दिया।
हाँ मेरा मतलब अभी मेरा जॉब, मेरा काम, मेरा सब कुछ गर्लफ्रेंड वाइफ जो मानना है मान लो, वही है मतलब।
हम्म। सर एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं लोग वेंडर को लेकर के कि वेंडर चेंज हो रहा है अभी एसएससी में, तो उस पर आपका क्या विचार होगा?
हाँ
लोगों को कुछ स्ट्रेटजी चेंज करनी चाहिए क्या? कुछ नहीं,
देखो वेंडर चेंज होने से है ना कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। मतलब आप इस बात को मान करके चलिए, जो परसेंटेज के कंसेप्ट हैं, जो मेंसुरेशन के कंसेप्ट हैं, जो ज्योमेट्री के हैं, वही रहेंगे।
वही रहेंगे, फॉर्मूला थोड़ी ना चेंज होने वाला है।
ये अब हवा बनाने की बात है कि कुछ नया ट्राई करते हैं, कुछ मसाला करते हैं कि जिससे बच्चे थोड़े से है ना हमारी बातों को सुने, हमें अटेंशन मिले, हमें व्यूज़ मिले। कुछ नहीं होने वाला भाई, जो पढ़ रहे हो शांति से पढ़ो, देख लेना फेज़ ट्वेल्व में सीपीओ में थोड़ा बहुत चेंजेस आए पेपर के अंदर में तो हम वहाँ से एडजस्ट कराना बता देंगे आपको कैसे करना है। बट अभी पैनिक होकर क्यों परेशान होना, अपने आप की तैयारी को क्यों डाइवर्ट करना, करो अच्छे तरीके से।
सर चौबीस एग्ज़ाम आने वाला है सीजीएल, मेन तो हमारा वही होता है, सीजीएल के हैं हम लोग, सीजीएल सेलेक्टेड हैं और उसी को सबसे ज़्यादा गाइड करते हैं। सीजीएल के लिए आप बता दीजिए बच्चों का भी क्या अप्रोच होना चाहिए चौबीस अगस्त सितंबर में होने वाला एग्ज़ाम।
देखो सीजीएल, सीजीएल जो पेपर है ना वो एक बड़ा पेपर है।
हम्म।
आप C H S L, M T S, C P O, इन सब के जो फादर हैं वो सीजीएल हैं।
सीजीएल है।
इनफैक्ट अगर आप यूपीएससी के बाद में भारत में कोई प्रतिष्ठित सरकारी नौकरी अगर कहेंगे तो वो सीजीएल होता है, जो कि एक बड़ा रेस होता है और जिसमें बीस से पच्चीस लाख लोग जो है वो अप्लाई करते हैं।
हम्म।
और इस भीड़ में ना हर कोई अपने आप में टैलेंटेड है, सब कोई, और हर किसी को नौकरी चाहिए, बट एट the end में जो फाइट रह जाती है वो डेढ़ लाख लोगों के बीच में रह जाती
हम्म।
है, जो कि मेंस में आपका सेलेक्ट होते हैं। तो मेरा हमेशा से ये मानना है कि अपनी तैयारी शुरू से ऐसे करो कि तुम मेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हो अपने आप को। लोगों की प्रॉब्लम क्या है, जैसे तैसे जोड़ जाड़ करके सिलेबस को कंप्लीट करते हैं, प्री निकलता है और प्री के रिजल्ट तक का वेट करते हैं कि मेरा जब तक कट ऑफ में नाम नहीं आएगा तब तक हम मेंस की तैयारी नहीं करेंगे।
ये तैयारी कर रहे हैं। हाँ, रिज- तब तक मेंस की तैयारी नहीं करें, बहुत बड़ी गलती है।
और उसके बाद में जैसे आता है तो समय कम पड़ जाता है, फिर अगले साल वो रिदम टूट जाता है। आप पहले दिन से ऐसे प्रिपेयर करके चलो ना कि मुझे अपने सारे टॉपिक्स को ख़त्म करना है तो करना है, ठीक है।
करना है, हाँ,
ये मेरा ऑब्लिगेशन मान लो, जिम्मेदारी मान लो, मजबूरी मान लो, या जो मान लो, करना है तो करना है भाई, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते।
जो भी मान लो,
अब इसमें सवाल आता है कितने घंटे पढ़ने से सिलेक्शन होगा। अच्छा मानो मैं आठ घंटे बोल दूँ तो क्या बाकी के सोलह घंटे तुम वेस्ट करने वाले हो?
वही।
प्रैक्टिकली भाई तुम्हें अगर बारह घंटे मिल रहे हैं तो बारह घंटे पढ़ो, कोई पार्ट टाइम जॉब कर रहा है उसको चार घंटे मिल रहा है तो पढ़ो।
तो पढ़ो।
तुम्हारे पास में जितने आवर्स हो सकते हैं आप उतने आवर्स पढ़िए ना और उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करिए। फिक्स कर लीजिए कि सैटरडे संडे को मुझे रिविजन करना है और मॉक टेस्ट देना है। हमेशा अपना आकलन सबसे बेस्ट जो है वो मॉक टेस्ट कराता है।
हम्म।
मतलब इंसान को उसकी औकात बताएगा तुम कहाँ पर हो।
तो मॉक टेस्ट देगा,
मैं, मुझे अगर अपनी औकात देखनी थी ना कि भाई मैं पूरी तैयारी में पूरी भीड़ में मैं कहाँ एग्जिस्ट कर रहा हूँ, एक मॉक दे के देख लो, तुम्हें पता चल जाएगा, तुम्हारी रैंक बता देगी कि तुम हवा में हो कि ज़मीन पे हो कि क्या करना है।
पता चल जाएगा कि आप कहाँ पे, कि आप कहाँ
तो अक्सर मतलब वो, अ, बोलते हैं ना, अंधों में काना राजा वाली बात है यहाँ पे कि सारे अंधे हैं उसमें कोई ये काना निकल गया तो वो राजा समझ रहा है। तो यहाँ पर बीस तीस लोगों के कंपटीशन में अपने आप को ये मत समझिए हमारा सीजन निकल जाएगा।
हम्म।
आप लड़िए, आप युद्ध करिए, अपने मन में अपने द्वंद्व करिए, सिलेबस पूरा करिए, मॉक टेस्ट दीजिए, स्कोर्स को इम्प्रूव करिए, अपने आप को, गलतियां जो हो रही हैं उसको नोट डाउन करिए।
फाइट कीजिए, इम्प्रूव कीजिए अपने आप को।
और इस अक्टूबर में देखिए ना आपका सिलेक्शन कैसे नहीं होता, आपका नहीं होगा तो किसका होगा, लेकिन वो मेहनत हो।
किसको
एकदम पता है क्या गोल्डन, मुझे ऐसा लगता है ना यार, जिस दिन तैयारी अपनी इतनी खतरनाक हो जाती है ना, अंदर से ही कॉन्फिडेंस आने लगता है, इस बार हो गया मन करता है।
जुनून हो। हाँ, और मॉक लगाने का मन करता है, मॉक लगा चलो देखते हैं भाई कौन मेरे से आगे।
हाँ
आपने जो भी बताया, अ, बच्चों को जो भी आपने गाइड किया, बहुत शायद उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा, ठीक है। और बहुत अच्छा लगा मुझे आपसे बात करके, आपकी जर्नी जान करके, और बहुत मुझे भी खुद मोटिवेशन मिला और आई थिंक बच्चों को भी मोटिवेशन मिला होगा कि अगर आप ऐसे मुकाम पे पहुंच सकते हो, एक मिडिल क्लास फैमिली, किसान घर के फैमिली से होकर के यहाँ तक पहुँचना, तो कोई भी अचीव कर सकता है। आई थिंक कोई भी एक्साइज इंस्पेक्टर बन सकता है, कोई भी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर बन सकता है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, थैंक यू सो मच। आप कुछ अगर लास्ट में बताता बोलना चाहते हो तो आप बोल सकते हो।
देखो यहाँ पे है ना, हर कोई युद्ध लड़ रहा है, कहीं ना कहीं हर किसी के मन में भी युद्ध है, जीवन में भी युद्ध है।
हाँ।
बस यहाँ पर यह है कि किसकी रणनीति क्या है और कौन किस तरीके का अभिमन्यु है। सोना नहीं है आपको, जागे रहना है यहाँ पे और अपने सपने थोड़े बड़े रखने हैं, ठीक है, और उनको पूरा करना है।
हम्म।
चाहे यहाँ पर गोल्डन अगर आप यहीं पर देखेंगे तो इन्होंने अपने जीवन में काफ़ी संघर्ष किया। सबसे पहले जो है मेरे से भी पहले आपका सिलेक्शन हुआ है 2017 में आई थिंक, साई थिंक, और मेरा 19 बैच से हुआ है।
हाँ, 17 में हुआ, हाँ।
तो मैंने वहाँ पर देखा इनकी एक रील काफ़ी वायरल हुई थी जो ये अपने डेली लाइफ के बारे में बता रहे थे कि कैसे मैं अपने ऑफिस से निकल, घर से निकलता हूँ, मेट्रो लेता हूँ और वहाँ जाता हूँ।
हाँ। मेट्रो।
आपकी शायद चैनल की मोस्ट पॉपुलर वीडियो भी है, ठीक है।
हाँ।
तो वो मैंने देखा तो मुझे भी लगा कि यार वो मुझे बड़ा क्रेजी लाइफ लग रहा था कि ऐसा करना है, ऐसी ही जॉब होगी, अपने भी रहेगा। लेकिन वो है ना एक तरीके से अचीव करने के लिए वो मेहनत बहुत बड़ी लगी यार, ठीक है।
हम्म।
और तब मैं समझ पाया कि इन्होंने कितनी मेहनत की होगी, बाकी एस्पिरेंट्स ने कितनी मेहनत की होगी। तो यहाँ पूरा जो डेढ़ लाख का क्राउड होता है ना, मेहनत तो सारे करते हैं, सपने उन दस हज़ार लोगों के पूरे होते हैं जितने की वैकेंसी आई होती है। तो आप लोगों से बस इतना कहेंगे कि मेहनत करो, हिम्मत मत हारो, ठीक है। कोई बात नहीं, एक पेपर में अगर नहीं होता है तो ऐसा नहीं है कि जीवन वहीं ख़त्म हो जाता है, आगे पाने के लिए बहुत कुछ है, ठीक है। और बाकी आपको बहुत सही गाइडेंस जो है वो गोल्डन बताते हैं अपने चैनल के माध्यम से, अपने टेलीग्राम के माध्यम से, तो आप लोग उसको फॉलो किया करो, ठीक है। और बाकी कोई भी डाउट रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना, ठीक है, ताकि हम दोनों उसका जो है वो बच्चों को रिप्लाई कर पाएँ, ठीक है।
बिल्कुल लिख सकते हैं, हाँ, उसका रिप्लाई करें। Thank you so much Aditya, बहुत अच्छा लगा मुझे बात करके, ठीक है, फिर मिलते हैं।
चलो हाँ, और बाकी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना भाई,
हाँ, लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और इनके भी जो चैनल है aditya ranjan talks and ranker gurukuls ज़रूर फॉलो करें।
दोनों, ठीक है। Thank you भाई।
चलो बाय बाय।